Hello friends, welcome to Avishka kitchen. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे साबूदाना मिक्स फ्रूट रबड़ी और ये सिर्फ आधे लीटर दूध से मैं बनाना बताऊंगी। बहुत ही टेस्टी बनता है और अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक टेबल स्पून जो है वो घी ले ली हूँ। इससे घी में बहुत ही टेस्टी बनेगा। अगर घी नहीं है तो आप यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ले ली हूँ। अब हम इन्हें अच्छे से रोस्ट कर लें। ये ड्राई फ्रूट जो है बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे एक कप जो है भिगोया हुआ साबूदाना है ये, इसको डाल देंगे अब इसमें। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। तो बहुत ज़्यादा देर इसे नहीं भूनना है और गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखें, नहीं तो ये जल जाएगा। तो इसे भूनते हुए पाँच मिनट हो गया है और ये जो है वो ये भुन गया है अच्छे से। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम यहाँ पे गैस ऑफ कर देंगे। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। तो मैं यहाँ पे एक पतीला गरम कर ली हूँ। मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि दूध जो है वो तली में ना चिपके। मैं यहाँ पे पराग दूध का पाँच सौ एम एल का दूध का पैकेट ली हूँ। फुल क्रीम दूध है ये। आप यहाँ पे फुल क्रीम हाफ पैकेट का दूध कोई से भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दूध जो है वो बॉयल कर लेंगे। तो ये देखिए दूध में एक बॉयल आ गया है। इसे ऐसे लगातार चलाते हुए हमें बॉईल करना है। तो दूध में ऐसे ही तीन बॉयल आने तक हम इसे बॉयल कर लेंगे। तो ये देखिए तीन बॉयल आ गया है। अब जो हम साबूदाना जो है रोस्ट किए थे और ड्राई फ्रूट्स, अब वो हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे लगातार चलाएं, नहीं तो ये तली में जो है वो चिपक जाएगा। और यहाँ पे हमें इस प्रोसेस को मीडियम टू लो फ्लेम पे करना है, नहीं तो ये हाई फ्लेम पे जो है वो जल जाएगा, अंदर से साबूदाना जो है चिपक जाएगा। अब मैं इसमें हाफ कप चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको जितना मीठा कम या ज़्यादा खाना पसंद है आप उस हिसाब से डाल लीजिए। अब हम इसे चला के पका लेंगे। तो ये देखिए अब मैं इसमें इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ, इससे टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो कुल टोटल हमें दस मिनट हो गया है इसे पकाते हुए और ये देखिए ये एकदम गाढ़ी सी खीर जैसी बन के तैयार हो गया है, यानी कि हमारा रबड़ी जो है वो बन के तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम जो है ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे तो इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन ये ठंडा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं यहाँ पे कुछ फ्रूट्स ले ली हूँ, आप इसमें अपने मनपसंद के फ्रूट्स डाल सकते हैं। आपको अगर नहीं डालना है तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। अब मैं यहाँ पे एक सर्विंग बाउल ले ली हूँ। दो घंटे हो गए हैं और हमारी रबड़ी जो है वो जम चुकी है। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, लेकिन ये मैं बाहर रखी थी और ये देखिए दो घंटे के बाद ये एकदम थिक हो चुकी है। अब रबड़ी को मैं बाउल में निकाल लूँगी। तो ऐसे ही सारी रबड़ी को बाउल में निकाल लेंगे। आप इसे इफ्तार में भी खा सकते हैं, आप इसे नवरात्रि व्रत में भी खा सकते हैं, आप ऐसे भी इसे बना के खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार आप इसे ज़रूर घर में बना के ट्राई करिए। अब जो हम फ्रूट्स कट करके रखे थे वो इसमें मिक्स कर देंगे। तो मैं यहाँ पे कुछ अनार डाल दूँगी, ये कुछ सेब हैं, सेब डाल देंगे। आप इसमें अपने मनपसंद के फ्रूट्स डाल लीजिए और अगर नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे थोड़े से अंगूर डाल दूँगी, थोड़ा सा केला डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें आम भी डाल सकते हैं। अपने मनपसंद के सारे फ्रूट्स डाल के इसको, या फिर आप ड्राई फ्रूट्स भी डाल के इसको बना सकते हैं।
अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। जो बचे हुए जो फ्रूट्स थे इससे हम इसको गार्निशिंग कर देंगे, यानी कि सजा देंगे। तो आप इसे अपने मनपसंद तरीके से सजाइए। तो मैं यहाँ पे कुछ अनार जो बचा ली थी वो डाल देंगे, कुछ सेब डाल देंगे। और ये देखिए हमारी रबड़ी जो है वो बन के तैयार हो चुकी है। एक बार इसे ज़रूर बना के ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। Thank you for watching.